नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के ही नहीं बल्कि दुनिया के सबसे महानतम और प्राचीनतम विश्वविद्यालयों में शुमार नालंदा विश्वविद्यालय के इतिहास की। तो अगर बात करें नालंदा की, तो नालंदा भारत का सबसे प्राचीनतम तो नहीं लेकिन दूसरा सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय माना जाता है आफ्टर तक्षशिला। तक्षशिला जो आज के समय पाकिस्तान में है, लेकिन एक समय पे ये भारत का हिस्सा हुआ करता था, तो भारत का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय तक्षशिला को माना जाता है। नालंदा लेकिन सबसे मशहूर विश्वविद्यालय क्यों माना जाता है? नालंदा एक ऐसा इंस्टीट्यूट था जिसमें सिर्फ भारत के ही नहीं बल्कि चाइना, तिब्बत, मंगोलिया, तुर्की और जापान तक के लगभग दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट इस विश्वविद्यालय में पढ़ते थे। हालांकि इस विश्वविद्यालय को कुछ लोग कहते हैं कि ये एक बुद्धिस्ट इंस्टीट्यूट था जहां पे बुद्धिज्म की पढ़ाई होती थी, लेकिन ऐसा कहना बिल्कुल भी सही नहीं है। ये एक ऐसा इंस्टीट्यूट था जहां पे सभी विषयों की पढ़ाई होती थी, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, जियोग्राफी हो, आर्किटेक्चर हो, मैथमेटिक्स हो, मेडिसिन हो। इसीलिए यहाँ पे आर्यभट्ट जैसे महान गणितज्ञ भी इस विश्वविद्यालय से निकले हैं। तो सिर्फ इसको एक बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री बोल देना बिल्कुल गलत होगा। इस महान विश्वविद्यालय की जो पहचान है, उसकी कहानियाँ, उसके महिमा मंडल आपने बहुत सुने होंगे, और क्यों ना करें जब हमारे इतिहास में एक ऐसी महान इंस्टीट्यूट, ऐसी महान यूनिवर्सिटी थी तो। लेकिन अगर बात करें बारहवीं शताब्दी की, तो इस इंस्टीट्यूट को पूरी तरीके से डिमोलिश कर दिया गया। किसके द्वारा? एक बेवकूफ़, धर्मांध और पागल सणकी आदमी था जिसका नाम था मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। इस आदमी ने इस इंस्टीट्यूट को पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया ग्यारह सौ तिरानवे में, और इस तरीके से इसको जलाया गया। इसकी कहानी है कि इसकी लाइब्रेरी को जब जलाया गया था तो वो लाइब्रेरी लगभग तीन से छः महीने तक जली। तो सोचिए इसमें कितना बड़ा ज्ञान का भंडार रहा होगा और कितनी सारी किताबें हुई होंगी। मिलियंस ऑफ बुक्स इसके अंदर थी। हालांकि इसका कोई एग्जैक्ट नंबर नहीं है, अलग-अलग जगह पे आपको कुछ भी लिखा हुआ मिल सकता है। हो सकता है कहीं लिखे नब्बे लाख किताबें थी, कहीं कुछ लिखी हो, कहीं कुछ लिखी हो, लेकिन वो एक बात नहीं है। बात यह है कि तीन महीने तक जली और इतना बड़ा इंस्टीट्यूट था, कितनी कितनी महान किताबें थी इसके अंदर, उन सभी को ध्वस्त कर दिया। क्यों किया गया, क्या कुछ रहा और नालंदा का इतिहास क्या है, उसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं नालंदा क्या है। तो मैंने कुछ कुछ चीज़ें आपको बता दी हैं, वो आपको मैं यहाँ पे लिखित में दे रहा हूँ, क्योंकि अगर आप किसी को नोट्स में भी चीज़ें चाहिए तो आप Telegram पे जाके इस पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकें। तो नालंदा यूनिवर्सिटी जो है, तो सबसे पुरानी और सबसे बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में से तो एक है ही है। कहाँ पे स्थित है? बिहार के राजगीर में। राजगीर जो एक समय पे जो बिहार का जो मगध अंपायर था, इसकी राजधानी हुआ करती थी। आप कहेंगे कि इसकी मगध की राजधानी तो पाटलिपुत्र थी। हाँ बिल्कुल, मगध की तीन राजधानियां रही हैं इतिहास में, एक राजगृह रही है, एक वैशाली रही है और एक पाटलिपुत्र रही है। तो एक पुरानी राजधानी थी राजगृह, तो उस समय यहाँ पे ये शामिल हुआ करता था नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है, मगध अंपायर में। और बिहार एक बहुत ही प्रोमिनेंट एक तरीके से ये महाजनपद हुआ करता था मगध। 16 महाजनपद का ये समय है 500 बीसी के आसपास का, तो मगध की बात हो रही है, ठीक। यहाँ पे ये विश्वविद्यालय सम्मिलित है। हालाँकि इतिहास के अंदर एक गांव भी मिलता है कि नालंदा नाम का एक गांव था, तो उसके पास ये नालंदा विश्वविद्यालय था, ठीक है। अब बात करें तो अगर हिस्टोरिकल एविडेंस की और आर्कियोलॉजिकल एविडेंस की बात करें तो ये जो विश्वविद्यालय है ये 5वीं शताब्दी में लगभग बना और 12वीं शताब्दी में जब खिलजी ने इसको डिस्ट्रॉय कर दिया तो उस समय ये पूरी तरीके से ध्वस्त हो चुका था। तो 800 सालों का एक ही बहुत ही गजब का इतिहास इस विश्वविद्यालय का रहा है। और इसका रिवाइवल भी जब दोबारा हुआ है, अब हम आगे बात करेंगे उसकी, तो उसमें भी 800 साल दोबारा लग गए, ठीक है। और अगर बात करें इसके डिस्ट्रक्शन की, वो भी एक बार नहीं हुआ है, मल्टीपल टाइम्स हुआ है, उसकी भी हम बात करेंगे। नालंदा विश्वविद्यालय की मैंने आपको बात कही कि यहाँ पे लगभग 2000 टीचर थे जो पढ़ाते थे और 10,000 यहाँ पे स्टूडेंट लगभग दुनिया भर के देशों से यहाँ पढ़ते थे। चाइना है, कोरिया है, Japan, Tibet, Mongolia, Turkey, Sri Lanka, South East Asia तक के जो स्टूडेंट हैं यहाँ पे पढ़ते थे। और चीनी यात्री हेनसांग ने नंबर दिया है कि लगभग यहाँ पे 1510 टीचर थे और 8500 से ज़्यादा यहाँ पे स्टूडेंट पढ़ते थे। तो लगभग आ गया आंकड़ा, लगभग इतने ही थे, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इसके आंकड़े मिलते हैं। हेनसांग, फायहान जो विदेशी चीनी यात्री आए थे, जो बुद्धिज्म की स्टडी करने भारत में आए थे, तो हेनसांग इस इंस्टीट्यूट में रहे थे। तो उनके जो लिखी हुई जो टेक्स्ट है उनमें ही ज़्यादा नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में पता चलता है, क्योंकि बाकी सबको तो डिस्ट्रॉय कर ही दिया गया था। उस लाइब्रेरी में के साथ ही इस इंस्टीट्यूट का जो ज़्यादा मेजर इतिहास था वो वहीं जला दिया गया। बाकी हेनसांग जब भारत में आया और उसने जो इस इंस्टीट्यूट के बारे में लिखा और वो चाइना में उन टेक्स्ट को लेके चला गया, तो वहाँ पे उन स्टडी के हिसाब से हम बताते हैं कि नालंदा किस तरीके का रहा होगा, ठीक। और उसके अलावा बुद्धिस्ट टेक्स्ट में इसको महावीरा, एक बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री कहा जाता है, लेकिन मैंने जैसे आपको बताया कि इसके अंदर जो रहते थे स्टूडेंट वो सभी विषयों का अध्ययन करते थे, astrology, physics, medicine, architecture, philosophy, geography, history, politics, सब कुछ यहाँ पे पढ़ाया जाता था। तो सिर्फ ये कह देना कि यहाँ पे वेदों की स्टडी होती थी या बुद्धिज्म की स्टडी होती थी या फिर कुछ लोग, कुछ जैनिज्म की भी इसके अंदर स्टडी होती थी, तो सिर्फ धार्मिक संस्था नहीं थी ये, यहाँ पे सभी विषयों की प्रोमिनेंटली स्टडी की जाती थी और स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता था। अगर बात करें नालंदा जो शब्द है इसका क्या मतलब है, तो ये दो शब्दों से बना है संस्कृत के, नालम प्लस दा। नालम का मतलब होता है लोटस यानी कमल का फूल, और दा का मतलब है देने वाला, द गिवर, जो देता है। तो लोटस यानी कि आप क्या ये कहेंगे कि कमल देने वाला? नहीं, बिल्कुल नहीं। हिंदू और बुद्धिज्म दोनों धर्मों के अंदर जो लोटस है इसका बड़ा सिग्निफिकेंस है, दोनों में ही ये माना जाता है। देखिए ये सरस्वती देवी हैं और ये इसका ये ज्ञान की देवी मानी जाती है, तो ज्ञान का एक स्वरूप माना जाता है, एक बहुत ही मीनिंग माना जाता है लोटस को कि ये एक तरीके से विजडम का प्रतीक है एक। उसी तरीके से बुद्धिज्म में भी बहुत इंपॉर्टेंट लोटस को माना जाता है, जो बुद्धिज्म के बहुत सारे वो हैं, क्या बोलते हैं, सिग्निफिकेंस वो हैं, प्रतीक है, उनमें से एक है। तो इसीलिए लोटस का मतलब हो गया ज्ञान और दा का मतलब हो गया देने वाला। तो एक ऐसी जगह जो ज्ञान बांटती है, ज्ञान देने वाला है, उसी का मतलब होगा नालंदा। ठीक है, तो ये नालंदा का मतलब है। बात करें इस महान इंस्टीट्यूट की फाउंडेशंस की और इसके शुरुआत में इसको किसने इस्टेब्लिश किया, तो जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलते हैं और सिक्के मिले हैं उसमें पता चलता है कि एक शक्रादित्य नाम के राजा थे, उन्होंने इस महान इंस्टीट्यूट की नींव रखी। और ये शक्रादित्य कौन है, इसको इतिहास में जाना जाता है मेनली कुमार गुप्त फर्स्ट के नाम से, जो गुप्ता डायनेस्टी थी, जो चंद्रगुप्त प्रथम ने एक तरीके से जिसकी फाउंडेशन रखी थी, हालांकि श्रीगुप्त ने रख दी थी और फिर चंद्रगुप्त आया, फिर चंद्रगुप्त सेकंड आया, सम, समुद्रगुप्त आया, फिर चंद्रगुप्त सेकंड आया और उसके बाद आता है कुमारगुप्त। तो कुमारगुप्त का जो पीरियड है वो 415 से 455 AD के बीच का समय माना जाता है। तो यानी कि जो मिडल टाइम है 5th century का, उस समय पे इसकी नींव रखी गई थी नालंदा विश्वविद्यालय की। तो कुमारगुप्त जो कि चंद्रगुप्त सेकंड के सन हैं, चंद्रगुप्त जो महान राजा माना जाता है चंद्रगुप्त सेकंड को, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, जिसके ऊपर विक्रम वेताल वाला अगर आपने सीरीज सीरियल देखा हो वही वाला, उसका बेटा था कुमारगुप्त। और समुद्रगुप्त जिसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है उसका ग्रैंड सन था। इन इस व्यक्ति ने इस विश्वविद्यालय की नींव रखी और ये एक इनका सिक्का इस तरीके के मिले हैं कि टाइगर को ये व्यक्ति मार रहा है, ये है शक्रादित्य या कुमार कुमार गुप्ता फर्स्ट, इसने नींव रखी। उसके बाद अगर बात करें इस यूनिवर्सिटी की, तो 800 सालों से ये यूनिवर्सिटी चलती रही थी 5वीं से 12वीं शताब्दी तक, और बहुत सारे बड़े-बड़े लोग यहाँ पे पढ़ने आए और बहुत सारे पिलग्रिम्स भी आए, बुद्धिस्ट मॉन्क भी यहाँ पे रहते थे। तो हालांकि इस इंस्टीट्यूट को फाउंडेशन रखने वाले लोग और बाद में भी इसको जो पैट्रोनेज देते थे वो सब बुद्धिज़्म को फॉलो करते थे वो राजा, इसलिए बुद्धिज़्म का यहाँ पे ज़्यादा प्रभाव था, लेकिन बाकी स्टडी भी बहुत ही प्रोमिनेंटली यहाँ पे होती थी। इसकी लाइब्रेरी बहुत फेमस है और उस लाइब्रेरी की आग की बात हमने की थी। तो इसमें तीन लाइब्रेरी थी, एक बड़ी लाइब्रेरी थी तीन, जिसके तीन हिस्से थे और तीनों बिल्डिंग 9 स्टोर हाई थी, यानी 9 फ्लोर की बिल्डिंग। सोचिए उस जमाने में इतनी बड़ी लाइब्रेरी होना, कितनी सारी पुस्तकें इसमें रही होंगी। इन इंस्टीट्यूट लाइब्रेरीज का नाम था रत्ना सागर, जिसका मतलब होता है ocean of the jewels, Ratna Ratnodadhi जिसका मतलब होता है सी ऑफ जोलियन ज्वेल्स, और रत्ना जाका जिसका मतलब होता है ज्वेल अडोन्स। तो ये तीन बड़ी लाइब्रेरी थी, इन्हीं को आगे चल के वो जलाया गया था, जिसमें बहुत सारी किताबें थी, literature, architect, astrology, astronomy, medicine और मैथमेटिक्स की काफ़ी सारी यहाँ पे कलेक्शन था, जिसको यहाँ के बच्चे पढ़ते थे। और ये इंस्टीट्यूट है। तो ऐसा बड़ा इंस्टीट्यूट था, इतना महान इंस्टीट्यूट था, तो इसके अंदर तो हर कोई पढ़ना चाहेगा, हर कोई पढ़ना चाहेगा, तो उसके लिए एक लिमिटेड सीटें तो थी ही, तो उसके लिए एक एंट्रेंस प्रोसीजर था, प्रॉपर तरीके से एंट्रेंस होता था, तीन एग्जाम होते थे, तीन लेवल पे टेस्ट हुआ करते थे, अपनी एबिलिटी को प्रूव करना होता था, तब जाके यहाँ पे इस इंस्टीट्यूट में रहना होता था। इतना डिसिप्लिन के साथ रहना होता था, ऐसा नहीं कि आप एक तरीके से कैसे भी रह रहे हो, कोई पढ़ाई लिखाई से ज़्यादा मतलब नहीं है, ऐसा पॉसिबल यहाँ पे नहीं था। बहुत ही डिसिप्लिन यूनिवर्सिटी थी। जैसे आज का सिस्टम है, आज तो हम डेमोक्रेसी में रहते हैं, कोई ए, मतलब योग्यता के आधार पे किसी को सीट मिलना एक अलग बात है, लेकिन उस समय पे राजतंत्र का जो समय हुआ करता था, उस समय योग्यता के आधार पे बच्चों का सिलेक्शन होना एक इंस्टीट्यूट में, योग्यता के आधार पे स्टूडेंट्स के साथ साथ टीचर्स का सिलेक्शन होना, उनको पदवी देना, ये बहुत ही बड़ी बात थी। तो ये यहाँ पे इस तरीके से इनका वो हुआ करता था, एंट्रेंस प्रोसीजर होता था, इसीलिए यहाँ पे बहुत महान महान छात्र भी निकले हैं। और पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी थी, ये भी एक बड़ी बात है उस ज़माने के हिसाब से कि जो बच्चे यहाँ पे पढ़ते थे उनको किसी तरीके की कोई फीस नहीं देनी पड़ती थी, ना कोई ट्यूशन फीस देनी, ना हॉस्टल फीस देनी, ना मेस चार्जेस देने, कुछ नहीं देना था। तो इनका खर्चा कौन वहन करता था? राज्य इनका पैसा वहन करता था और राज्य उठाता था। तो बेसिकली कैसे कि इतिहास में ऐसे चाइनीज़ मोंक हैं एक इनगिन यिनजिंग, इन्होंने बताया है सातवीं शताब्दी में कि 200 गांवों को इसके लिए अपॉइंट किया गया था कि इस यूनिवर्सिटी की मेंटेनेंस, इसका रख रखाव जो है और जो भी इसमें खर्चा लगेगा, ये 200 गांव का जो रेवेन्यू है वो इस इंस्टीट्यूट में जाएगा। तो बेसिकली मैंने क्या कहा कि एक ऐसा समय, अगर आप बात करें, बड़ा दिलचस्प बात है कि राजतंत्र के समय पे एक पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी होना जहां पे प्रॉपर तरीके से योग्यता के आधार पे बच्चों का सिलेक्शन होता है, एंट्रेंस प्रोसीजर होता है, ऐसा इंस्टीट्यूट का मिलना बहुत ही बड़ी बात थी। तो बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी होना इसका अपने आप में एक संकेत था, क्योंकि बच्चे अपने योग्यता के आधार पर जाएंगे, इसीलिए यहाँ पे इतने महान महान एल्यूमनी निकले, जैसे कि आर्यभट्ट। आर्यभट्ट को तो आप सभी जानते ही हैं। आर्यभट्ट एक महान मैथमेटिशियन थे, एक एस्ट्रोनॉमर थे, जिन्होंने जीरो, जीरो की खोज की, इन्वेंशन किया जीरो का। आर्यभट्ट ने पाई की वैल्यू को इन्होंने कैलकुलेट किया। तो इस तरीके के व्यक्ति थे आर्यभट्ट, और आर्यभट्ट की बायोग्राफी हम किसी दिन पढ़ेंगे डिटेल में। तो नागार्जुन, शीलभद्र, अतीशा, धर्मपाल, हेनसान, शुंगजान, इनशिंग, इस तरीके के जो बड़े-बड़े जो नाम हैं, प्रसिद्ध चेहरे हैं, वो इस महान इंस्टीट्यूट की एल्यूमिनी रहे हैं। एल्यूमिनी मतलब जो इस इंस्टीट्यूट में पढ़ा है उसकी बात है। तो इतने बड़े-बड़े लोग यहाँ पे पढ़े हैं, क्यों पढ़े हैं? इन्हीं सब सुविधाओं की वजह से कि पब्लिक फंडेड थी, एंट्रेंस हुआ करता था प्रॉपर, उसके अलावा इतनी बड़ी-बड़ी लाइब्रेरी थी, इतने अच्छे-अच्छे टीचर्स यहाँ पे पढ़ाते थे। तो ये चीज़ है।
तो आर्यभट्ट जैसे छात्र यहाँ से निकले तो सिर्फ इसको एक बुद्धिस्ट मॉन्स्ट्री कहना तो बहुत गलत बात होगी ना, यही बात है। अब फाइनली बात करते हैं कि इस महान इंस्टीट्यूट को किसने ध्वस्त किया, किस तरीके से इसका फॉल हुआ, इसके राइज की बात की कि 800 सालों तक ये कैसे एक तरीके से प्राउडली खड़ा था ये इंस्टीट्यूट, लेकिन बाद में क्या हुआ। हालांकि ऐसा नहीं है कि खिलजी से पहले इसको किसी ने डिस्ट्रॉय करने की कोशिश नहीं की। तीन बार इस इंस्टीट्यूट को डिस्ट्रॉय किया गया, तीन बार में से दो बार तो इसको फिर से रिवाइव कर दिया गया, बना दिया गया, लेकिन 1200 के आसपास जब 12वीं शताब्दी में इसको ख़त्म किया गया तो उसके बाद कोई ऐसा महान राजा नहीं था जो कि इस मुस्लिम इन्वेजन के बाद जो ध्वस्त हुआ था। जो मैं मुस्लिम इन्वेजन क्यों कह रहा हूँ वो आपको अभी बताऊंगा, क्योंकि उस समय भारत में एक तरीके से काफ़ी सारे इस्लामिक इन्वेजन हुए थे। मोहम्मद गजनवी के हुए थे सत्ताईस बार, जो सत्रह बार अटैक हुए थे, फिर मोहम्मद गोरी आया, तो बहुत सारे जो टेम्पल्स हैं, बहुत सारे जो इंस्टीट्यूट हैं उसके ऊपर अटैक हुए थे और उनका रीज़न भी यही था, इस्लामिक इन्वेजन थे वो, उन दूसरे रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स को ख़त्म करने का उनका था। सब ऐसे लोग नहीं होते, लेकिन उस उस समय पे ऐसा एक दौर आया था। तो बात यह है कि नालंदा को सबसे पहले तोड़ा किसने, तोड़ने की कोशिश की? हुण। हुण एक प्रजाति है, हुणों का जो इन्वेजन है उसके बारे में हम बात करेंगे बाद में किसी दिन, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये कहाँ से आए, इनके राइज की और इन्होंने कैसे कैसे एशिया की तरफ अटैक किया यूरोप की तरफ से चल के, वो इंपॉर्टेंट बात है। तो मिहिर कुला नाम का एक हुण व्यक्ति था, सरदार था हुणों का, उसने भारत पर अटैक किया था। उस समय स्कंदगुप्त का समय था, स्कंदगुप्त कुमारगुप्त का बेटा है, इसके समय अटैक हुआ। तो स्कंदगुप्त ने हुणों के आक्रमण को काफ़ी पुश बैक किया, काफ़ी रिटेलिएट किया, लेकिन फिर भी इन्होंने नालंदा के ऊपर अटैक कर दिया था और नालंदा को काफ़ी इन्होंने नुकसान पहुंचाया था। लेकिन बाद में इन्हीं गुप्ता डायनेस्टी के जो रूलर्स हैं स्कंदगुप्त के बाद वालों ने उसको फिर से रिपेयर करवा दिया। ठीक, पहला अटैक ये हुआ। दूसरा जो है वो गोडाज का अटैक हुआ। अब ये गोडाज का जो अटैक हुआ ये समझिए, अब ये कहेंगे जैसे मैंने अभी इस्लामिक इन्वेजन कहा तो कुछ लोग नाराज़ हो गए होंगे, लेकिन ये तो हिंदू था। गोडाज जो किंगडम था बंगाल का, इसने वही व्यक्ति आपको शशांक याद होगा हर्षवर्धन के समय पे, जिसने जो बोधि ट्री था जहाँ पे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी गया में, उस पेड़ को कटवा दिया था, बोधि ट्री को कटवा दिया था। तो गोडाज ने सातवीं शताब्दी में इसको बुद्धिज्म का एक प्रतीक मान के इसके ऊपर अटैक कराया था, क्योंकि उसमें बुद्धिज्म काफ़ी प्रोमिनेंट रिलीजन था और ये गोडाज जो है ये वैदिक रिलीजन को फॉलो करते थे और ये काफ़ी चाहते थे कि ये वो जो है इनका प्रभाव बढ़े और बुद्धिज्म के प्रभाव को कम करना चाहते थे। बहुत सारे <clears throat> इस तरीके से इन्होंने अटैक किए। तो ये अटैक हुआ तो इसके बाद भी काफ़ी इसका डिस्ट्रक्शन हुआ। तो उसके बाद हर्षवर्धन जो अगर बात करें भारत की तो लास्ट हिंदू एम्परर माने जाते हैं हर्षवर्धन, राजा हर्षवर्धन, वर्धन डायनेस्टी वाले।
ये 648 में इनकी डेथ हुई थी। इन्होंने इसको रिस्टोर किया और ये भी बुद्धिज्म को काफ़ी मानते थे, काफ़ी पैट्रोनेज उनको दिया करते थे, तो इन्होंने इस इंस्टीट्यूट को फिर से बनवाया। तो हुणों ने अटैक किया, उसके बाद गोडाज ने किया, और उसके बाद जो आखिरी जो आक्रमण हुआ वो टर्किश, टर्किश इन्वेडर बख्तियार खिलजी ने किया। पूरा नाम बोलूं तो मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। तो अब इसकी क्या कहानी है वो समझिए। साल उन ग्यारह सौ इक्यानवे और बानवे, इन दो सालों में आपको ध्यान होगा कि दो बड़ी लड़ाइयाँ हुई थी तराइन में, बैटल ऑफ तराइन जिसको कहते हैं, मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। तो ग्यारह सौ बानवे का जो युद्ध हुआ तराइन का, उसके बाद मोहम्मद गोरी जीत गया, पृथ्वीराज चौहान हार गए। और मोहम्मद गोरी जब भारत में आया तो उसने वो पहला एक ऐसा इवेंट था जिसमें भारत में इस्लामिक रूल का इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। इस्लामिक रूल का इस्टेब्लिशमेंट हुआ और उसने क्या किया, अपने एक ए, क्या बोलते हैं गुलाम जिसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसको गवर्नर बना दिया था ग्यारह सौ बानवे में ही भारत के अंदर, दिल्ली में। हालांकि बारह सौ छह में वो कुतुबुद्दीन ऐबक भारत का रूलर बन गया था मोहम्मद गोरी के मरने के बाद, लेकिन उस समय वो उसका गुलाम था ग्यारह सौ बानवे में। और ग्यारह सौ बानवे और ग्यारह सौ तिरानवे यही वो समय था जब एक और व्यक्ति, यही बख्तियार का खिलजी जो था, इसको ज़्यादा इज्जत दी नहीं जाती थी, इतना कोई बड़ा ये खास नहीं था मोहम्मद गोरी का। तो इसने अपना एक तरीके से वर्चस्व बढ़ाने के लिए, अपना एक तरीके से ये दिखाने के लिए कि मैं कितना अच्छा हूँ, कितना सुपीरियर हूँ, और इसीलिए इसने क्या किया कि अटैक करवा दिया किसके ऊपर, नालंदा विश्वविद्यालय के ऊपर। नालंदा विश्वविद्यालय पे अटैक की और भी काफ़ी सारी कहानियाँ मिलती हैं, लेकिन एक कहानी ये है कि ये, ये नाटा सा था, न इसकी कोई ज़्यादा इज्जत थी, राज दरबार में अपने ये वाहवाही करवाना चाहता था, धर्मांध था, दूसरे रिलीजन से नफरत करता था, इंटॉलरेंट था। तो इसको इसने देखा कि ये तो बुद्धिज़्म का एक बहुत बड़ा प्रतीक है, यहाँ पे वेदों की भी शिक्षा दी जाती है, और इसलिए इसने क्या सोचा कि इसको तुड़वा देते हैं। एक छोटी सी कहानी ये भी है कि एक बार खिलजी बीमार हो गया था तो कोई भी व्यक्ति इसका इलाज नहीं कर पाया और नालंदा का एक मोंक जो है वो जाके इसका इलाज कर दिया था। राहुल विहिर कर, राहुल जी करके कुछ उनका नाम था, उन्होंने इसका इलाज कर दिया। तो इसलिए ये इतना ज़्यादा गुस्सा हो गया कि मेरे जो लोग जिसके ऊपर मुझे इतना गर्व था, जहाँ से टर्किश से हम आए थे, ये तुर्कमेनिस्तान से जो लोग आए थे, तो इनको ये लगा कि हम क्यों नहीं कर पाए, हमारे जो वो हैं क्या बोलते हैं काजी वगैरह, हम मेरी ठीक नहीं कर पाए पर, कर पाए बीमारी, और ये नालंदा के एक मोंक ने कर दिया। तो इस चीज़ से जलता था और इसने इसमें आग लगवा दी। तो कारण कुछ भी रहा हो, बात यह है कि मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने अपनी धर्मांधता के कारण, अपनी रिलीजियस इंटॉलरेंस के कारण ग्यारह सौ तिरानवे में इस नालंदा विश्वविद्यालय की लाइब्रेरी में और इसके पूरे इंस्टीट्यूट में आग लगवा दी। यहाँ पे जो भी बुद्धिस्ट मोंक थे उनको मार काट करके गिरा दिया। उसके जो यहाँ पे ऑफिशियल्स थे, जो टीचर्स थे, जो बच्चे थे, जो मिला, जो बीच में आया उसको मार दिया गया, काट दिया गया और लाइब्रेरी को आग लगा दी। और ऐसा माना जाता है कि तीन से छः महीने तक ये लाइब्रेरी जो है जलती रही। तो सोचिए कितना बड़ा ज्ञान का भंडार यहाँ पे रहा होगा। और उसके बाद क्योंकि भारत में इस्लामिक रूल की इस्टेब्लिशमेंट हो चुका था और कोई बड़ा ऐसा महान रूलर था नहीं जो कि इस इंस्टीट्यूट को फिर से अपने पैरों पे खड़ा कर सके, या कोई ऐसा बुद्धिस्ट रूलर भी नहीं था, और इतना बुरी तरीके से ध्वस्त कर दिया था कि दोबारा इसका रिवाइव होना भी बड़ा मुश्किल काम हो गया था। तो ये लास्ट टाइम था जब उसके बाद इसका कोई डेवलपमेंट हुआ नहीं है। अब रिसेंटली 2014 में इंस्टीट्यूट दोबारा से खुला है, लेकिन वहाँ पे नहीं, कुछ दूरी पे दोबारा नालंदा विश्वविद्यालय को रिवाइव करने की कोशिश की गई है। तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पे मारा गया और पूरी तरीके से इसको डिस्ट्रॉय किया गया। अगर बात करें 2006 की, तो हमारे honourable president mister Abdul Kalam ji वो गए थे 2006 में बिहार की लेजिस्लेटिव असेंबली को एक तरीके से एड्रेस करने। तो उन्होंने कहा था कि अब समय आ गया है कि हम इसको रिवाइव करें। तो आप जानते हैं कि कितने महान स्कॉलर रहे हैं अब्दुल कलाम साहब। उन्होंने ये शुरुआत की, उन्होंने इसका ड्रीम को फिर से रिवाइव करने की, रीइन्वेंट करने की बात कही और उसके बाद इसकी पार्लियामेंट में भी बात हुई और एक बिल आया, बिल्कुल बाकायदा एक्ट आया, नालंदा यूनिवर्सिटी एक्ट 2010, और यहाँ पे ये इंस्टीट्यूट बनना शुरू हुआ। बहुत सारे विदेशी देशों ने भी इसमें फंडिंग करी, पैसा दिया और 2014 सितंबर में ये यूनिवर्सिटी ओपन हो गई, इसका पहला बैच शुरू हो गया। और अब नालंदा यूनिवर्सिटी, पुराना जो इंस्टीट्यूट है वहाँ तो अभी भी रुइंस हैं, उसकी पूरी खुदाई आर्कियोलॉजी अभी तक हुई नहीं है, बहुत कुछ बचा हुआ है वहाँ पे और और चीज़ें भी पता चलेंगी जब उसकी पूरी खुदाई होगी क्या-क्या वहाँ पे मिल सकता है। लेकिन एक नया इंस्टीट्यूट नालंदा के नाम से बन चुका है, भारत सरकार ने इसको दे दिया है, पूरी तरीके से अलॉट कर दिया है। ठीक है, आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी नालंदा विश्वविद्यालय से रिलेटेड। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आप शेयर कर सकते हैं और आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. See you in next lecture.